तो नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस यूट्यूब चैनल study capital पर। CUET PG 2024 में BHU के सेकेंड राउंड कट ऑफ को लेकर के लेटेस्ट अपडेट, ब्रेकिंग न्यूज अभी थोड़ी देर पहले ही आप सभी के लिए निकल के आ रही है कि BHU ने पीजी का सेकेंड राउंड का ऑफिशियल कट ऑफ जारी कर दिया है सब्जेक्ट वाइज। आज के इस वीडियो में हम लोग पूरी डिटेल को समझेंगे, इसलिए ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। ये सेकंड राउंड कट ऑफ आप पूरा का पूरा कहां से चेक कर सकते हैं, सारी बातें बताऊंगा, इसलिए इस कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, साथ में करिएगा बेल आइकन प्रेस, जिससे कि आपको CUET PG की हर एक अपडेट, सूचना और जानकारी समय पर और सही जानकारी मिल सके। और हमारा ऐप डाउनलोड करिएगा study capital नेक्स्ट ईयर की तैयारी के लिए। साथ में व्हाट्सएप नंबर है nine three three six two five seven three and four five. चलिए, तो आपकी स्क्रीन पर इस समय BHU की ऑफिशियल वेबसाइट जहां कट ऑफ जारी होता है, ये आपकी वेबसाइट जो मैं आपको दिखा रहा हूं ये वो वेबसाइट नहीं है जहां से आप काउंसलिंग कराते हैं। दिखा रहा हूं ये कौन सी वेबसाइट है। ये है, आप सर्च करोगे B H U A C dot in और इस वेबसाइट पर आप देखो एडमिशन एंड काउंसलिंग का जो सेक्शन है इस पर आपको क्लिक करके आना होगा। यहाँ नोटिस सेक्शन में आपको मिल जाएगा B H U P G cut off round two dated on twenty fourth of June. और यहाँ जैसे ही आप देखोगे यहाँ पूरा का पूरा आपको जो कट ऑफ है दिख जाएगा। ये क्लियर हो जाइए, यहाँ सी वन जो है नॉन BHU कोटा, सी टू जो है BHU कोटा। आप जिस भी सब्जेक्ट का चेक करना चाहो पूरे तैंतीस पेज का ये कट ऑफ है और इस कट ऑफ लिस्ट को आप चेक कर सकते हो। मैं इंग्लिश के ही एग्जाम्पल से आपको बताता हूं, वहीं से आपको चीजें समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर आपके है एम ए इंग्लिश का कट ऑफ, क्योंकि सबसे कम जो कट ऑफ है एक तरीके से अगर देखा जाए मुख्य सब्जेक्ट्स में तो एम ए इंग्लिश का ही गया है, क्योंकि सबसे टफ पेपर भी किसका था, एम ए इंग्लिश का ही था। तो यहाँ पर आप देखने को आपको मिलेगा कि अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं, यूआर, यूआर में सी वन, सी वन कैटेगरी का मतलब क्या हुआ, नॉन BHU कोटा कितना गया है एक सौ सत्तावन किसके लिए, मेन कैंपस के लिए। वहीं आप आओगे सी टू में तो कितना गया है वन फोर्टी फाइव किसके लिए, तो BHU कोटा के लिए, जनरल कैटेगरी। इसी तरीके से आपके ओबीसी कैटेगरी में क्या मामला है, तो एक सौ अठारह गया है सी वन के लिए और यहाँ पर आप यहीं देखने को मिलेगा कि एक सौ सोलह गया है BHU कोटा के लिए। इस तरीके से आपका पूरा का पूरा जो चेंजेस हैं वो बने हैं। आप पूरे अफिलिएटेड कॉलेज से लेकर के मेन कैंपस सभी का कट ऑफ चेक कर सकते हो। एक काम हम जरूर करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस कट ऑफ का जो पीडीएफ लिंक है हम इसको डाउनलोड करके अपलोड कर देंगे, जिससे कि आप खुद से डाउनलोड करके चेक कर सकते हो। नेक्स्ट चीज मैं अगर आपको मैं बता दूं तो जिनका भी सिलेक्शन हो रहा है, क्योंकि सेकंड राउंड में तो बहुत सारे सिलेक्शंस होंगे। एक अच्छी बात रही कि study capital के स्टूडेंट्स पहले ही राउंड में इतने नंबर ऑफ सिलेक्शंस हुए कि हमारे लिए बहुत खुशी की बात रही। लेकिन फिर भी जिनका सेकंड राउंड, थर्ड राउंड अगर आपका सिलेक्शन हो रहा है, अभी तक आपने गूगल फॉर्म नहीं भरा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम गूगल फॉर्म का लिंक भी दे रहे हैं, तो इस गूगल फॉर्म को फिल करिए। आपका जो रिजल्ट है जहां आपको पेमेंट का ऑप्शन मिला एक्सेप्ट एलोकेशन का, उसका स्क्रीनशॉट, अपनी फोटो और जितनी भी डिटेल्स मांगी जाएंगी उनको अपलोड करिएगा। अभी भी जिनको सीट एक्सेप्ट का ऑप्शन न मिला हो और यहां आप कट ऑफ के रेंज में हैं तो थोड़ा सा वेट करिएगा। अभी ये कट ऑफ तो जारी कर दिया गया, लेकिन हो सकता है डिपार्टमेंट के द्वारा लिंक ना जारी किया गया हो, तो हो सकता है रात तक या कल तक जारी हो जाएगा, इंतजार करिएगा। कोई दिक्कत आएगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम आगे देखेंगे आपकी प्रॉब्लम्स को। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।